जी हाँ स्टूडेंट्स, आप मुझे सिर्फ अपना 20 मिनट दे दीजिए। हम समझते हैं कि आपका समय बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप मुझे 20 मिनट दे दीजिए। इस 20 मिनट में मैं आपको एल्केन, एल्कीन और एल्काइन ये तीनों का nomenclature बहुत अच्छे से सिखा दूंगा। और मैं इस बात की गारंटी लेता हूं कि अगर यह वीडियो आप 20 मिनट तक पूरा देख लेते हैं तो आपको मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि यह जो है ना IUPAC nomenclature alkane का, एल्कीन का और एल्काइन का, ये तीनों का आप बहुत अच्छे से सीख जाओगे और आप किसी को पढ़ा भी सकते हो। इतने अच्छे से मैं आज आपको सारा कुछ सिखाने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और मेरे पर भरोसा कर लीजिए। देखिए मैं आपको कैसे सिखाता हूं, ऐसा ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि आपके दिमाग में चला जाएगा सारा बात, फिर भूलोगे नहीं आप। देखिए इस, अ, यहाँ पर कुछ बातें हैं जो मैंने यहाँ पर लिख रखी है पहले से, क्योंकि 20 मिनट का समय और उसमें उतने में ही आपको बताना है, क्योंकि आप लोगों के पास समय होता नहीं है, मैं समझता हूं आपकी भावनाओं को। तो देखिए अगर आप IUPAC nomenclature सीखना चाहते हैं तो इन सारे बातों को आपको गौर करना पड़ेगा। देखिए क्या है ये वर्ड रूट क्या है। देखिए पहला चीज यहाँ पे वर्ड रूट लिखा गया है, यहाँ पे सब्सटीट्यूएंट लिखा गया है, यहाँ पर सफिक्स लिखा गया है, यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप लिखा गया है और यहाँ पे ऑर्डर लिखा गया है। इन सारी बातों को पहले रूल हम समझ लेते हैं। कोई भी चीज हम करने जाते हैं तो सबसे पहले हम लोगों के सामने क्या आता है बच्चों, रूल आता है। तो उस रूल का पालन करते हुए हम लोग अभी बहुत बहुत इजीली हम किसी भी कंपाउंड का IUPAC nomenclature कर सकते हैं, यानी उसका नाम लिख सकते हैं। बहुत आसान है। देखिए पहले वर्ड रूट को समझते हैं। वर्ड रूट का मतलब हुआ कि जो ल-, कार्बन की लंबी चेन आपने ली है, जो आपने कार्बन की लंबी चेन सेलेक्ट की है, उस लंबी चेन में कितना कार्बन है उसको हम दिखाते हैं वर्ड रूट से। अभी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो 10 मिनट इंतजार कर लीजिए, पहले इस रूल को समझ लीजिए। जब आप क्वेश्चन करेंगे ना तब ये सारी बात आपके खोपड़ी में बहुत अच्छे से जाएगी, मुझे ये बिलीव है, ठीक है। अभी भले आपको मेरे पर बिलीव नहीं हो रहा हो, लेकिन आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखो, उसके बाद कैसे आपको खुशी महसूस होगा अंदर से ही। देखिए अगर एक कार्बन रहे तो उसको मैथ पढ़ते हैं, जैसा कि आपने बहुत सारे वीडियो में देखा होगा, यही सारा बात और सारे टीचर्स भी पढ़ा रहे होंगे, लेकिन मैं कुछ अलग बताने वाला हूं, आप बने रहिए। एक कार्बन को मैथ बोलते हैं, दो कार्बन को एथ बोलते हैं, तीन कार्बन अगर रहे तो उसको प्रॉप बोलते हैं, चार कार्बन रहे तो ब्यूट बोलते हैं, पांच कार्बन रहे तो पेंट बोलते हैं, छह कार्बन रहे तो हेक्स बोलते हैं, सात को हेप्ट, आठ रहे तो नॉन, नौ रहे तो नॉन, अच्छा आठ रहे तो ऑक्ट बोलते हैं। देखिए यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, आठ रहे तो ऑक्ट बोलते हैं, नौ रहे तो नॉन और दस रहे तो डेक। इसी तरह से ग्यारह का अनडेक, बारह का डूडेक, फिर ट्राइडेक, उतनी की जरूरत नहीं है। हम लोग नॉर्मली दस तक याद कर सकते हैं, दस को हम डेक बोलते हैं, ठीक है बच्चों। अगर ये आपको समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं। अब ये सब्सटीट्यूएंट क्या बला है, देखिए सब्सटीट्यूएंट क्या होता है, जो आपने कार्बन की लंबी चैन सेलेक्ट की है उस कार्बन के लंबी चैन में, जैसे आप अगर ये कार्बन की लंबी चैन आपने ये चुनी है, ये सपोज यहाँ पर एक कंपाउंड इस तरह से दिया गया है और कार्बन की लंबी चैन आपने ये चुनी है, तो देखिए ये तो कार्बन की लंबी चैन है यानी मेन चैन है, और ये जो बंदा आपको लटकता हुआ यहाँ से नजर आ रहा है ये, ये तो भाई इस लंबा चैन में नहीं गिना जाएगा ना, ये तो लंबा चैन में 1 2 3 4 5 ही कार्बन गिने जाएँगे, ये तो इस लंबी चैन से लटकता हुआ नजर आ रहा है सी एच थ्री। तो भाई जो लंबा चैन में गिना नहीं जाए, जो मेन चैन में गिना नहीं जाए, जो एकदम लटकता हुआ नजर आपको आए, वही होता है सब्स्टिट्यूएंट। क्या होता है? वही सब्स्टिट्यूएंट होता है। तो जो कार्बन की लंबी चैन, जो कार्बन की प्रिंसिपल चैन, मेन चैन, सभी एक ही बात है। जो आपने लंबी चैन चुनी है उसमें जो चीज आपको लटकता हुआ नजर आए, जो चीज मेन चैन में गिना नहीं जाए, उसी को सब्स्टिट्यूएंट बोलते हैं, ठीक है, which are not include in the main chain. Similarly वही बात है। चलिए यहाँ पर बहुत, अ, सब्स्टिट्यूएंट होता है, लेकिन जो जो इंपॉर्टेंट सब्स्टिट्यूएंट होता है, जो जो बार-बार कंपाउंड में दिख जाते हैं वो मैं बता रहा हूं। यहाँ पर सी एच थ्री को मिथाइल पढ़ते हैं, सी टू एच फाइव को इथाइल पढ़ते हैं। देखिए इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ है, ये मीथेन से मिथाइल बनता है, ठीक है, इथेन से इथाइल बनता है, ये सब कैसे बन रहा है। तो अगर इस वीडियो पर आप 10 कमेंट कर दोगे तो हम डेफिनेटली जो है इसका नेक्स्ट वीडियो भी लाएँगे, ठीक है, टेंशन वाली बात नहीं है। चलिए, तो यहाँ पर सी थ्री एच सेवन को प्रोपाइल बोलते हैं। आ, यहाँ पर अगर हेलोजन का एटम जुड़ जाए तो सी एल को क्लोरो बोलते हैं, बी आर को ब्रोमो बोलते हैं, आई को आइडो बोलते हैं, एफ को फ्लोरो बोलते हैं, एन ओ टू को नाइट्रोसो बोलते हैं, ठीक है, एन डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन रहे तो इसको नाइट्रोसो बोलते हैं। तो देखिए ये कुछ इंपॉर्टेंट सब्स्टिट्यूएंट है जो कंपाउंड में एग्जाम में अगर आ जाता है नाम लिखने का IUPAC nomenclature, तो ये सारे सब्स्टिट्यूएंट आपको दिख जाते हैं कंपाउंड में। तो मैंने जो जो इंपॉर्टेंट था वो बता दिया, ठीक है। तो आगे है सफिक्स। सफिक्स क्या होता है? जो नाम के लास्ट में लगता है ना, उसको हम सफिक्स बोलते हैं। तो अगर कार्बन और कार्बन के बीच में आपने जो कंपाउंड आपका नाम जिसका लिखना है उस कंपाउंड में आप देखो अगर कार्बन, सभी कार्बन कार्बन के बीच में अगर सिंगल बॉन्डिंग हो रखी है तो आप नाम के अंत में, क्या नाम के अंत में लगा दो ए एन ई। अगर कार्बन और कार्बन के बीच में आपको डबल बॉन्ड कहीं पर भी दिख जाए तो आप नाम के लास्ट में लगा सकते हो ई एन ई। और अगर कार्बन और कार्बन के बीच में आपको ट्रिपल बॉन्ड दिख जाए तब आप नाम के लास्ट में वाई एन ई लगाओ। देखिए बच्चों, अभी बहुत सारा बात आपके दिमाग में नहीं जा रहा होगा, इसलिए मैं बोलता हूं वीडियो को लास्ट तक देखिए, जब क्वेश्चन करेंगे ना तब आपके दिमाग में सारा बात अच्छे से जाएगा।
उसके बाद है फंक्शनल ग्रुप। तो ये फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं कि फंक्शनल ग्रुप अगर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में अगर ये जुड़ जाते हैं तो पहले जो वो ऑर्गेनिक कंपाउंड था उसका कोई भी प्रॉपर्टी हो उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन जैसे ही अगर ये फंक्शनल ग्रुप जो होते हैं या तो एक एटम होते हैं या एटम के ग्रुप होते हैं, ये अगर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में जाके जुड़ गया तो भाई साहब वो पूरे ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो प्रॉपर्टी है अब डिसाइड कौन करेगा, वो फंक्शनल ग्रुप करेगा। जो एटम या एटम का ग्रुप जो उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में जुड़ गया वही अब प्रॉपर्टी डिसाइड करेगा। अब वो जैसा चाहेगा ना वैसा प्रॉपर्टी अब ऑर्गेनिक कंपाउंड का होने वाला है, ठीक है। यानी एक तरह से कह लो तो वो बॉस हो गया उस ऑर्गेनिक कंपाउंड का, ठीक है, ये बात होता है। तो जैसे मैं कुछ फंक्शनल ग्रुप है, जैसे OH है, इसको अल्कोहल बोलते हैं, सी डबल ओ एच है, है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, है ना, सी ओ एच यहां पर एल्डिहाइड होता है। तो ये सारा फंक्शनल ग्रुप है। तो फिलहाल में आज के इस वीडियो में हम लोग एल्केन का नोमेनक्लेचर देख रहे हैं, एल्कीन का देख रहे हैं और एल्काइन का देख रहे हैं। ये तीनों का हम देखेंगे। अगर आपको फंक्शनल ग्रुप पर जितने सारे फंक्शनल ग्रुप हैं, जैसे अल्कोहल हो गया, ईथर हो गया, एस्टर हो गया, है ना, एसिड एमाइड हो गया, इमीन हो गया, ये सब पर भी आप नोमेनक्लेचर का वीडियो चाहते हो तो भाई कम से कम 10 कमेंट कर दो, और जो टॉपिक आपको चाहिए जिस पर नोमेनक्लेचर का वीडियो बनाना है वो आप कमेंट कर दो, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ एल्केन, एल्कीन और एल्काइन ये तीनों के बारे में बात करने वाले हैं। अब, अब बात करते हैं ऑर्डर के बारे में। देखिए बच्चों, अगर ये वर्ड रूट, सब्सटीट्यूएंट, सफिक्स और फंक्शनल ग्रुप अगर आप समझ गए हैं तो अब देखिए, अब इतना बात तो आपको समझ में आ गया। देखिए ये सब के लिए कोई ट्रिक नहीं है, ये आप याद कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो याद हो ही जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए ऑर्डर क्या है, यानी जब आप नाम लिख रहे होते हो तो पहले क्या लिखना है, उसके बाद क्या लिखना है, उसके बाद क्या लिखना है, है ना। तो अगर आप नाम लिख रहे हो किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का, अगर आप नाम लिख रहे हो तो नाम लिखने से पहले सबसे पहले अगर हम लोग को लिखना होता है तो सब्सटीट्यूएंट लिखना होता है, है ना। सबसे पहले क्या लिखना होता है, सब्सटीट्यूएंट को लिखना होता है। अगर आपने सब्सटीट्यूएंट लिख दिया तो आ, आप देखो उस कंपाउंड में अगर कोई साइक्लो कंपाउंड है, यानी साइक्लो चीज है, यानी कोई घुमावदार चीज है, ये इस तरह से बेंजीन वाला है या कुछ इस तरीके से, इस तरीके से कोई कंपाउंड है, यानी जो पूरा तरह से बंद है, यानी क्लोज्ड चेन है, वो पूरी तरह से बंद है, अगर ऐसा कंपाउंड है तो आप साइक्लो का यूज करो, स्पायरो का यूज करो, बाईसाइक्लो का यूज करो, अगर नहीं है तो इसका यूज मत करो, फिर आगे बढ़ जाओ। फिर वर्ड रूट तो हर एक में होता है, यानी जो आपने लंबी चैन चुनी है उसमें कितना कार्बन है, उसके बाद वो लिखना है। तो यहां पर प्राइमरी सफिक्स और सेकेंडरी सफिक्स भी होता है, वो हम अगले वीडियो में डिस्कस कर देंगे, अभी आपको समझ नहीं आएगा, ठीक है ना। तो प्राइमरी सफिक्स जो है ना एक तरह से सफिक्स ही हो गया, यही हो गया हमारा। अगर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड तो A N E, double bond तो E N E, triple bond तो वाई एन ई। उसके बाद इसका यूज करना, और सबसे लास्ट में जो आपको यूज करना है वो फंक्शनल ग्रुप को यूज करना है, ठीक है। अगर ये सारी बातें आपको समझ में आई तो इसका स्क्रीनशॉट कर ले जल्दी से। अब हम एकदम ताबड़तोड़ क्वेश्चन करने वाले हैं, फिर आपको देखिए कितने अच्छे से समझ में आएगा। नोट डाउन कर लीजिए। तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम एल्केन का nomenclature करना सीखते हैं। यहां पर एक दो तीन चार कंपाउंड दे रखा है। अभी देखिए इसका नाम हम कितने आसानी से लिख देंगे। अब क्या है, यहां पर ये आपको कंपाउंड दे रखा है। हम लोग जानते हैं कि कार्बन का जो वैलेंसी होता है वो चार होता है। तो जिस चीज के पास, जिस एलिमेंट के पास जितना वैलेंसी होता है वो उतना ही बॉन्ड बनाता है। तो कार्बन का वैलेंसी चार होता है तो ये चार बॉन्ड बनाएगा। तो यहां पर ये कार्बन, ये वाले कार्बन की बात करें तो ये कार्बन एक बॉन्ड बना चुका है, यानी एक वैलेंसी इसका सेटिस्फाई हो चुका है। तो तीन वैलेंसी बचा हुआ है तो तीन हाइड्रोजन आप लगा देना, बात खत्म। या इस कार्बन की बात करें तो ये दो यहां पर बॉन्ड बना चुका है, यानी दो वैलेंसी इसका खत्म हो गया, दो वैलेंसी बचा हुआ है, तो दो वैलेंसी से आप हाइड्रोजन लगा दो, दो। अब इस कार्बन की बात करो तो यहां पर इसका एक बॉन्ड बन चुका है, तो अब इसका कितना वैलेंसी बचा हुआ है, तीन वैलेंसी बचा हुआ है, तो उसको हाइड्रोजन से जोड़ दो, उसका वैलेंसी कंप्लीट हो जाएगा। <coughs> अब इसका अगर हम नाम लिखना चाहे तो ये बहुत आसान है, बहुत ही आसान है इसका नाम लिखना। देखिए सबसे पहले आपको कार्बन की लंबी चेन चुननी पड़ेगी। तो आपको दिख ही रहा है एक दो तीन कार्बन की सबसे लंबी चेन यही है, है ना। तो सबसे पहले नाम लिखने लिखते जो है सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट को लिखते हैं। याद कीजिए मैंने अभी बताया था, सबसे पहले नाम लिखते हैं सब्स्टिट्यूएंट को, यानी सबसे पहले यहां पर सब्स्टिट्यूएंट को लिखा जाता है, सब्स्टिट्यूएंट सबसे पहले। अगर उसके बाद साइक्लो अगर हो, स्पाइरो हो तो वो लिख लो, अगर वो नहीं है तो आगे बढ़ो वर्ड रूट को लिखो, अगर वर्ड रूट है तो लगा दो, वर्ड रूट तो होगा ही, उसके बाद सफिक्स लिख लो, उसके बाद फंक्शनल ग्रुप लिखो। तो फंक्शनल ग्रुप का बात हम इस वीडियो में कर ही नहीं रहे हैं, है ना, तब तो कितना आसान है। तो सब्स्टिट्यूएंट है क्या? नहीं है। मेन चैन तो हमारा यही बन जाएगा, इसमें कोई मेन चैन से कोई चीज लटकता हुआ आपको नजर आ रहा है? नहीं आ रहा है। तो कोई चीज लटकता हुआ नजर नहीं है आ रहा है तो इसका मतलब सब्स्टिट्यूएंट नहीं है। सब्स्टिट्यूएंट नहीं है तो आगे बढ़ेंगे। क्या साइक्लोस्पाइरो इस तरह का कोई कंपाउंड है, यानी बंद चैन वाला इस तरह से, इस तरह से, है ना, इस तरह से। अगर है कंपाउंड तो लगाओ, आप नहीं है तो मत लगाओ, तो नहीं है तो आगे बढ़ेंगे। वर्ड रूट है, यानी जो आपने कार्बन की लंबी चेन चुनी है उसमें कितना कार्बन है, तो एक दो तीन कार्बन है, तो तीन कार्बन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, word root, P R O P prop, P R O P prop हो गया, मैंने वर्ड रूट लिख लिया। अब सबसे उसके बाद यहां पर सफिक्स लगा दो आप, यानी आपने जो कंपाउंड ले रखा है उस कंपाउंड में कार्बन और कार्बन के बीच में कितना बॉन्ड बना हुआ है, तो कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, तो आप क्या यूज करोगे नाम, ए एन ई। तो यहां पर नाम क्या बन गया हम लोग का, प्रोपीन। आसान है। सिमिलरली दूसरा क्वेश्चन आप लोग करें, ये कार्बन का एक वैलेंसी समाप्त हो चुका है तो तीन हाइड्रोजन, इस कार्बन का एक वैलेंसी समाप्त हो चुका है तीन हाइड्रोजन, इस कार्बन का एक वैलेंसी समाप्त हो चुका है तीन हाइड्रोजन, इस कार्बन का एक दो तीन वैलेंसी समाप्त हो चुका है तो एक ही हाइड्रोजन लगेगा। अब इसका नाम देखिए, तो आप कार्बन कार्बन की लंबी चेन चुनो, तो देखो कार्बन कार्बन की लंबी चेन कौन हो सकती है, देखो एक बात बता दूं, कार्बन कार्बन की लंबी चेन सीधी भी हो सकती है, टेढ़ी भी हो सकती है, है ना। तो मैं क्या करता हूं, एक दो तीन, यहां पर तीन कार्बन है और एक दो तीन, आप दोनों में से कोई सा भी चुन सकते हो। तो मैं क्या करता हूं, सीधा वाला चुन लेता हूं, ये वाला चुन लेता हूं, है ना। अब आप देखो ये मैंने कार्बन की मेन चेन चुन ली, ये क्या है हम लोगों का, ये है हम लोगों का मेन चेन, यानी लॉन्गेस्ट चेन बोल लो, मेन चेन बोल लो, प्रिंसिपल चेन बोल लो, तीनों इसको ही बोलते हैं, है ना। अब देखो यहां पर एक दो तीन कार्बन है और देखो भैया यहां से ये एक चीज लटकता हुआ नजर आ गया जो मेन चेन में गिना नहीं जाता है, इसी को क्या बोलते हैं, ये रह गया हमारा ससुरा सब्स्टिट्यूएंट। क्या है ये, ये रह गया हम लोग का सब्स्टिट्यूएंट जो मेन चेन में गिना ही नहीं जाता है। तो इसका नाम कैसे लिखेंगे बच्चों, तो अब क्या करो, इसका नंबरिंग करो। नंबरिंग, अब जैसे ही सब्स्टिट्यूएंट का पोजीशन आता है तो हमको नंबरिंग करना पड़ता है। तो हम लोगों को अब क्या करना पड़ेगा, नंबरिंग करना पड़ेगा, यानी जिधर से आप सब्स्टिट्यूएंट के पास बहुत आसानी से पहुंच जाए वही नंबरिंग सही होगा। देखिए आप अगर आप बात करो, आप इधर से भी चल सकते हो, आप इधर से भी चल सकते हो, दोनों तरफ से आप नंबरिंग कर सकते हो। लेकिन बरसते बात यह है कि आप किधर से चलोगे, जो सब्स्टिट्यूएंट के पास बहुत जल्दी पहुंच जाओगे, आप उधर से ही नंबरिंग करना। हम अगर बात करें, हम इधर से नंबरिंग करते हैं एक दो तीन, और अगर हम इधर से नंबरिंग करते हैं एक दो तीन, लेकिन अगर हम बात करें तो सब्स्टिट्यूएंट का जो पोजीशन है वो तो सेकंड नंबर पे ही आ रहा, चाहे आप इधर से चल लो चाहे आप इधर से चल लो। <coughs> तो अगर ऐसा पोजीशन, अगर ऐसा केस फंस जाता है तो आप किधर से भी कर सकते हो नंबरिंग, जिधर से भी कर लो, बात तो वही बात है ना, आप इधर से चल लो इधर से चल लो, दूरी तो बराबर ही है, कहीं से भी चल लो आप, है ना।
तो मैं चलो नीचे से चल लेता हूं, इधर से चल लेता हूं, वन टू थ्री। तो देखो सबसे पहले क्या लिखते हैं, सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट लिखते हैं, और आपको दिख रहा है कि सब यहाँ पर सब्स्टिट्यूएंट है, और कितने नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट है, तो सेकेंड नंबर पे सब्स्टिट्यूएंट है, तो लिखेंगे टू पे, सेकेंड नंबर पे। पोजीशन दिखाना आपको बहुत जरूरी होता है। अब टू नंबर पे कौन सा सब्स्टिट्यूएंट है, ये देखिए सी एच थ्री, और आपको पता होगा सी एच थ्री को हम लोग मिथाइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिथाइल बोलते हैं। तो यहां पर क्या है, दो नंबर पे क्या है भैया, मिथाइल है, है ना। तो हमने सब्स्टिट्यूएंट का खेल खत्म कर दिया। फिर साइक्लोस्पायरो है अगर तो लगा दो, नहीं है तो मत लगाओ, है ये नहीं है तो क्या लगाए हम। आगे बढ़ते हैं, वर्ड रूट। वर्ड रूट क्या कहता है कि जो आपने कार्बन की लंबी चेन चुनी है उसमें कितना कार्बन है। तो आपने तो यही लंबी चेन चुनी है, इसमें कितना कार्बन है, एक दो तीन कार्बन है। तीन कार्बन के लिए क्या लगाते हैं, P R O P, prop लगाते हैं। अब अगला बात क्या कहता है, सफिक्स लगाने के लिए। सफिक्स बोले तो कि अगर आपने जो कंपाउंड लिया है उस कंपाउंड में देखो कार्बन और कार्बन के बीच में कितना कैसा बॉन्डिंग है, सिंगल बॉन्ड है। यहां पर देखिए सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड। तो अगर कार्बन और कार्बन के बीच में, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में नहीं बोल रहा, कार्बन और कार्बन के बीच में अगर सिंगल बॉन्ड है तो आप क्या लगा दो लास्ट में, ए एन ई एन। तो इसका नाम हो गया टू मिथाइल प्रोपेन। आसान है। इसी तरह से तीसरा क्वेश्चन करो, ये कार्बन का एक वैलेंसी सेटिस्फाई है तो तीन हाइड्रोजन जोड़ो, इसका एक सेटिस्फाई है तीन हाइड्रोजन, इसका भी एक सेटिस्फाई है तीन हाइड्रोजन, यहाँ पे भी तीन हाइड्रोजन। नाम क्या होगा, लंबा चैन चुनो आप, देखो एक दो तीन इधर से कर लो या एक दो तीन इधर से कर लो, आप कोई सा भी कर सकते हो। तो हम ये वाला कर लेते हैं, ये वाला, ये हम लंबा चैन चुन लेते हैं। अब देखो आप इधर से भी चलो, एक दो, देखो अब ये मेन चैन आपने चुना ना, ये देखो लटकता हुआ एक यहां नजर आ रहा, लटकता हुआ हमको यहां नजर आ रहा, दो दो लटकता हुआ प्राणी हमको नजर आ रहा है। तो ये क्या है, ये है भैया हम लोगों का सब्स्टिट्यूएंट, सब्स्टिट्यूएंट। ये भी है क्या, सब्स्टिट्यूएंट है ना। और ये क्या है भैया, ये है हम लोगों का मेन चैन। ये क्या है, ये हम लोगों का मेन चैन, प्रिंसिपल चैन, जो भी आप कह लो। अब इसका नंबरिंग किधर से करो, चाहे आप एक दो इधर से करो या एक दो इधर से करो, दोनों से बात वही पर रहा। तो मैं इधर से करता हूं वन टू थ्री। अब देखिए दो नंबर पोजीशन पर दो दो को सब्स्टिट्यूएंट है, और ये सब्स्टिट्यूएंट का नाम है सी एस थ्री मिथाइल और सी एस थ्री मिथाइल, दोनों मिथाइल है। तो देखो इसका नाम हम कैसे लिखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से देखते रहिए। टू कॉमा टू, देखिए दो दो मिथाइल है तो दोनों का पोजीशन दिखाना जरूरी है। तो टू कॉमा टू और दो दो मिथाइल है तो हम डाई का प्रयोग करेंगे। क्या चीज का प्रयोग करेंगे, डाई। और कौन सा सब्स्टिट्यूएंट है, तो मिथाइल है, तो M E T H Y L methyl, two comma two di methyl, और तीन कार्बन है। देखिए सब्सटीट्यूएंट अगर आपने लिख दिया तो साइक्लोस्पायरो है तो लगाओ, नहीं तो आगे बढ़ो। वर्ड रूट देखो, वर्ड रूट कितना है, मेन चेन में कितना कार्बन है, तीन कार्बन है, एक दो तीन, तीन कार्बन के लिए क्या लगाओगे, प्रॉप लगाओगे, P R O P prop लगा दिया। उसके बाद सफिक्स देखो, सफिक्स बोले तो जो आपने कंपाउंड लिया है उसमें कार्बन और कार्बन के बीच में कैसा बॉन्डिंग है, सिंगल बॉन्ड है, तो आप लगा दो ए एन ई। इसका नाम हो गया two comma two dimethyl propane. बहुत आसान है। अब यहां पर देखो आप, यहां पर आप हाइड्रोजन लगा लेना। हम मान लेते हैं कि हमने ये मेन चेन चुन ली है ना, ये आप मेन चेन चुन लिए, कितना, एक दो तीन चार कार्बन का। आप एक दो तीन चार इसको भी मेन चेन चुन सकते थे, या आप एक दो तीन चार इसको भी मेन चेन चुन सकते थे, ठीक है। अब देखिए ये मेन चेन हमने चुना, ये अगर हमारा मेन चेन हुआ है ना, ये अगर हम लोगों का मेन चेन हुआ तो ये लटकता हुआ प्राणी सी एच थ्री और सी एच थ्री, ये दोनों क्या हो गया, अरे भैया ये दोनों तो मिथाइल हो गया, ये दोनों सब्सटीट्यूएंट हो गया, लटकता हुआ प्राणी हो गया, है ना। तब तो भाई ये देख रहे हो लटक रहा है भाई, तो ये सब्सटीट्यूएंट हो गया, ये मेन चेन हो गया, बढ़िया भाई। अब देखो, अब किधर से चलो, एक दो इधर से भी दो नंबर पे सब्सटीट्यूएंट आ रहा, और एक दो इधर से भी चलो तो इधर भी दो नंबर पे सब्सटीट्यूएंट आ रहा, तो ये भी पोजीशन वही है, आप किधर से भी चल लो बतिया will be same. तो मैं क्या करता हूं, इधर से चलता हूं, एक दो तीन चार, फिर इसका नाम हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसका नाम हम लिखेंगे टू कॉमा टू, है ना, टू कॉमा टू नहीं लिखेंगे। सब्सटीट्यूएंट किस किस नंबर पे है, एक देखिए दो नंबर पे है और एक तीन नंबर पे है, तो लिखेंगे टू कॉमा थ्री। आगे बोलते रहिए आप, मुझे पता है कि आपको अब आ गया है नाम लिखना। टू कॉमा थ्री, दो दो मिथाइल है तो डाई मिथाइल है ना, सब्सटीट्यूएंट का नाम क्या है, मिथाइल, तो डाई मिथाइल हो गया। सब्सटीट्यूएंट का खेल खत्म, साइक्लोस्पायरो तो है नहीं इसमें। आगे बढ़ेंगे तो वर्ड रूट, जो आपने मेन चेन चुना है उसमें कितना कार्बन है, एक गो दो गो तीन गो चार गो, यानी चार है, तो चार को हम लिख क्या लिखते हैं, बी यू टी ब्यूट लिखते हैं, पता होगा आपको, अभी पीछे पढ़ाया हो गया ये, और ये हो गया। उसके बाद वर्ड रूट आपने लिखा, उसके बाद सफिक्स, अरे भैया सफिक्स यानी जो आपने कार्बन कार्बन यानी जो आपका जो कंपाउंड है उसमें कार्बन और कार्बन के बीच में कैसा बॉन्डिंग है, सिंगल बॉन्ड है, हर जगह देख लीजिए। और एल्केन में वही बात ही होता है, तो लास्ट में ए एन ई हम लोग को लगाना पड़ेगा। इसका नाम क्या हो जाएगा, two comma three dimethyl butane हो गया, ठीक है। तो ये सारा बात बच्चों आपको समझ में आया होगा। तो मैंने आपको बोला था कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लो, सभी बातें समझ में आएगी। अब क्या है, 20 मिनट हो भी गए, मैंने आपको सिर्फ एल्केन बताया, एल्कीन और एल्काइन नहीं बताया। तो क्या है ना, इस वीडियो पर आप क्या करो, 10 कमेंट करवा दो, है ना, तो मैं क्या करूंगा, एल्कीन और एल्काइन, एल्काइन का ही नहीं उसके साथ साथ जितना फंक्शनल ग्रुप है सारे फंक्शनल ग्रुप का IUPAC nomenclature करवा दूंगा आप लोगों को और बहुत अच्छे से सिखा भी दूंगा। जैसा कि आप ये वीडियो देखे होंगे तो आपको सारा बात समझ में आया होगा, तो आने, आगे आने वाला जो वीडियो है उसमें भी सारा बात समझ में आएगा, है ना। तो चलिए सपोर्ट दिखाते रहिए, मुझे आप लोगों की बहुत ज़रूरत है, सपोर्ट की ज़रूरत है, तो सपोर्ट दिखाइए। और मैं इसी तरह से अच्छे अच्छे कंटेंट, अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूंगा, जो आपको एग्जामिनेशन में और भी बहुत सारा जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो थोड़ा सपोर्ट दिखाइए, जिस तरह से हम आपका हेल्प कर रहे हैं आप लोग भी हेल्प कीजिए, थोड़ा सपोर्ट दिखाइए। तो चलिए अगले वीडियो में हम एल्कीन एल्काइन का नामकरण यानी nomenclature सिखा देंगे बच्चों, ठीक है। आप कमेंट में आप अपना राय लिखे इस वीडियो के बारे में, और भाई क्या वीडियो आगे बनाना चाहिए, किसका nomenclature आगे हम आपको सिखाए, उसका जो है आप कमेंट में बता दो भाई, मैं उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा बच्चों, ठीक है। तो चलिए आप इसको नोट कर लीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस हम इतना ही रखते हैं, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, पढ़ाई करते रहिए।